बाइडन क्यूंकि बाइडन बता रहे हैं यूक्रेन पर जो अमेरिकी प्लान है उसका जिक्र वो कर रहे हैं उससे जुड़ी एक बड़ी खबर जल्दी से देख ले रहे हैं यूक्रेन को मदद और रूस पर प्रतिबंद की रणीती का खुलासा हुआ है न्यू यूर्क की रूस पर निर्भरता कम करने में हम मदद देते रहेंगे यानि जिस रणीती के साथ बाइडन अभी तक यूक्रेन को मदद पहुचाते रहे हैं उसको जारी रखने का जिक्र एक बार फिर से इस इंटर्व्यू के दौरान बाइडन ने किया है तो देखिए यह बड़ी पांत्रिक स्वतंत्र संप्रभू सम्रिद यूक्रेन हम देखना चाते हैं एक तो यह कहा है जो बाइडन ने यूक्रेन को हत्यार दिये ताकि वो पाचीत की टेबल पर मजबूत स्थिती में हो ये कह रहे हैं बाइडन टार्गेट्स पर सटीक हमलों के लिए यूक्रेन को अडवांस ड्रॉकेट्स सिस्टम भी दिये गए यूक्रेन को अर्बो टॉलर की आर्थिक मदद आगे भी दी जाएगी ये सिलसला जारी रहेगा यूरोपिय सहयोगियों की रूस पर इंधन निर्भरता कम करेंगे और रूस पर जो प्रतिबंध हमने लगाए हैं वो आने वाले वक्त में भी जारी रहेंगे पूर्वी मोर्चे पर नैटो सेनाओ की मजबूत तैनाती भी अभी बनी रहेगी यानि डिप्लॉयमेंट जो किया गया है बहल साब उसमें भी आने वाले वक्त में कोई चेंज नहीं होगा एक तरफ थोड़ा बीच का रास्ता तलाशते हुए भी नजर आते हैं बाइडन और दूसरी तरफ दबाओ पर खरार रहे इसकी भी कोशिश है बहुत अच्छा बोला आपने क्योंकि अगर आप देखें इनकी सेकंड स्टेटमेंट जो थी वह यह था कि यूक्रेन को उस हिसाब से स्ट्रॉंग बनाएंगे ताकि नेगो स्ट्रॉमेटिक बाची चल रही है और कहीं ना कहीं यह रास्ता बन रहा है कि आगे जाके यूद को रोका जा सके और इसी वज़े से जो असली हेवी ओफेंसिफ वेपन सिस्टम्स हैं वो नहीं दे रहा है यूक्रेन पर बाइडन की यह बड़ी बाते हैं जिसमें वो कहते कि आखिर यूक्रेन को हम मदद क्यों मुहया करा रहे थे